आज हम भाग एक के महत्वपूर्ण विषय को पहले जान लेते हैं कि आज हम इसमें क्या सीखेंगे। सबसे पहले हम समझने की कोशिश करेंगे वैश्विक संपर्क और व्यापार तथा इस वैश्विक संपर्क और व्यापार में बीमारियों का क्या योगदान था इसके बारे में। इसके बाद हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि विश्व अर्थव्यवस्था का उदय कैसे हुआ, वो कौन से फैक्टर्स थे जिसने विश्व अर्थव्यवस्था के उदय में मदद की। इसके बाद हम ये भी जानेंगे कि वैश्विक अर्थव्यवस्था में तकनीक का क्या योगदान रहा था। साथ ही वैश्वीकरण और उपनिवेशवाद का आपस में क्या संबंध था और उपनिवेशवाद ने किस तरह से व्यापार को बढ़ाने में मदद की, इसके बारे में भी हम जानकारी हासिल करेंगे। और अंत में हम ये भी देखेंगे कि भारतीय व्यापार और वैश्विक व्यवस्था का आपसी संपर्क क्या था और इनका संबंध कैसा था। जब हम इस भाग को पूरी तरह से सीख लेंगे तो इसके अधिगम परिणाम क्या होंगे इसके बारे में भी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। जब हम इस भाग को अच्छी तरह समझ लेंगे तो बच्चे ये समझ पाएंगे कि वैश्विक संपर्क, व्यापार और बीमारी का आपसी संबंध क्या था। साथ ही विश्व अर्थव्यवस्था के उदय की व्याख्या कर पाएंगे। इसके बाद शिक्षार्थी विश्व अर्थव्यवस्था में तकनीक के योगदान का आकलन कर पाएंगे और उपनिवेशवाद और वैश्वीकरण के संबंध का विश्लेषण भी कर पाएंगे। साथ ही भारतीय व्यापार और विश्व व्यवस्था में क्या तुलनात्मक अध्ययन हो सकता है इसके बारे में भी बच्चे सीख पाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। आप ये जो मैप देख रहे हैं ये सिल्क मार्ग है। अब यहां पर मैं आप दो तरह की लकीरें देख रहे हैं, एक लाल और दूसरा नीला। ये जो लाल रंग की लकीर आप देख रहे हैं ये स्थल मार्ग से होने वाला व्यापार को दर्शाता है और सिल्क मार्ग का ये स्थलीय हिस्सा है। और नीला वाला जो आप देख पा रहे हैं लाइनें, वो लाइनें भी सिल्क मार्ग के ही हिस्सा हैं, लेकिन ये समुद्र के माध्यम से होने वाले व्यापार को दर्शाते हैं। एक खास बात आपने इस मैप में जरूर गौर किया होगा, वो ये है कि सिल्क मार्ग चाइना से शुरू होता था, भारत, पर्सिया, अरबिया, इजिप्ट होते हुए यूरोप तक इस रास्ते से व्यापार होता था। इसके साथ ही ये सड़क और समुद्र दोनों से होकर गुजरता था। मुख्य रूप से इस रास्ते से कपड़े, मसाले, सोने चांदी इत्यादि का व्यापार होता था। लेकिन एक महत्वपूर्ण बात यह है कि यह सिल्क मार्ग सांस्कृतिक आदान-प्रदान का भी एक बहुत बड़ा जरिया था, क्योंकि बहुत सारे बौद्ध यात्री और बहुत सारे इस्लाम धर्म के अनुयायी जो व्यापारी के रूप में एक जगह से दूसरी जगह जाते थे, इन धर्मों का और संस्कृतियों का प्रचार प्रसार भी करते थे। अब बात करते हैं भोजन और सांस्कृतिक संबंध के बारे में। ये बहुत महत्वपूर्ण है। आपको पता है स्पेगेटी और नूडल्स जो बड़े चाव से हम लोग खाना पसंद करते हैं, ये मुख्य रूप से चीन का भोजन हुआ करता था और चीन से इन्हीं व्यापारियों के माध्यम से पश्चिम के देशों में पहुंचा। ऐसे ही आजकल जब हम पास्ता की बात करते हैं तो पास्ता का संबंध इटली के साथ जोड़ा जाता है, लेकिन क्या आपको पता है कि पास्ता पांचवीं सदी में अरब यात्रियों के साथ इटली पहुंचा, ये वहां भोजन के रूप में अत्यंत लोकप्रिय हो गया और उसके बाद वहां से दुनिया के दूसरे हिस्सों में पहुंचना शुरू हो गया। इसी तरह से यदि हम आज के परिप्रेक्ष्य में देखें तो आलू, सोयाबीन, मूंगफली, मक्का, टमाटर, शकरकंद, ये जो सारे फ्रूट्स हैं और वेजिटेबल्स हैं, ये भारत देश के ओरिजिनल फ्रूट्स या वेजिटेबल्स नहीं हैं। ये बेसिकली जब क्रिस्टोफर कोलंबस भारत की खोज में निकले और गलती से अमेरिका पहुंच गए तो उन्होंने देखा कि अमेरिका में ये सारे फल फूल और सब्जियां उपजाई जाती थीं, तो वहां से फिर ये यूरोप और उसके बाद एशिया के विभिन्न देशों में पहुंचना शुरू हो गया। अब बात करते हैं कि खनिज पदार्थों से किस तरह से वैश्विक संपर्क स्थापित होता चला गया। दक्षिण अमेरिका में पेरू और उत्तर में मैक्सिको, ये अपने धातुओं के लिए, खनिज पदार्थों के लिए, खास करके चांदी के लिए बहुत प्रसिद्ध थे और यहाँ के चांदी ने यूरोप की धन संपदा को बहुत अधिक बढ़ाया। साथ ही पश्चिमी एशिया के साथ होने वाले व्यापार की गति को भी इसने काफी बढ़ाया। सत्रहवीं शताब्दी तक दक्षिण अमेरिका के धन संपदा के बारे में यूरोप में और दुनिया के दूसरे हिस्सों में काफी सारे किस्से बनने लगे थे। उदाहरण के तौर पे वहां एक शहर है एल्डोराडो, और एल्डोराडो के बारे में ये प्रसिद्ध हो गया कि यहाँ सोने की इतनी खाने हैं कि इसको सोने का शहर ही माना जाने लगा।
और इसके बाद एक ऐसा खोजी अभियान शुरू कर दिया यूरोपियंस ने कि जिसको देखो वही एल्डोराडो की तरफ सोने की खोज में भागा जा रहा था। तो इससे भी एक महादेश का दूसरे महादेश के साथ संपर्क स्थापित हुआ। अब देखिए, एक खास बात यह हुई कि 16वीं शताब्दी के मध्य तक स्पेनिश सेनाएँ और पुर्तगाल की सेनाएँ, इन्होंने अमेरिका में अपना उपनिवेश बसाना शुरू किया। लेकिन आपको पता है कि इनको वहाँ उपनिवेश बनाने में और दक्षिण अमेरिका के लोगों को हराने में जितना योगदान इनके बंदूकों का, इनके बारूदों का नहीं था, उससे ज्यादा इनको मदद मिली चेचक की बीमारी से। क्योंकि यूरोप के लोगों में चेचक की बीमारी पहले से हो रही थी, लेकिन अमेरिका में लोगों को चेचक का बीमारी होता ही नहीं था। नतीजा ये हुआ कि अमेरिका के लोगों में चेचक से बचने के लिए रोग प्रतिरोधक क्षमता बिल्कुल भी नहीं था। इसलिए जब स्पेनिश सेनाएँ वहाँ पहुँची और उनके साथ चेचक की बीमारी भी पहुँची और वहाँ की जो लोकल जनता थी, वहाँ के लोगों में जब ये बीमारी फैल गई तो वहाँ समुदाय के सभी लोग खत्म होते चले गए। क्यों? क्योंकि उनके पास न तो इसके इलाज का कोई तरीका था, न ही उनके शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता थी जो चेचक से उनका बचाव कर पाती। इससे क्या हुआ कि यूरोप वालों के लिए अमेरिका में अपना उपनिवेश बसाना बहुत आसान हो गया। अब बात करते हैं 18वीं शताब्दी की कि 18वीं शताब्दी में विश्व अर्थव्यवस्था का उदय किस प्रकार हुआ। अब इस चीज को समझने के लिए हम विशेष रूप से ब्रिटेन का उदाहरण लेते हैं। 18वीं सदी के उत्तरार्ध में ब्रिटेन में जनसंख्या लगातार बढ़ रही थी और जैसे-जैसे जनसंख्या में वृद्धि हो रही थी उसी हिसाब से खाद्यान्न के मांग में भी बढ़ोतरी हो रही थी। इससे क्या हुआ, सप्लाई कम हो गया, डिमांड बढ़ गया, तो खाद्यान्न की कीमतें भी बढ़ती चली गईं। लेकिन वहां एक कानून था जिसको कॉर्न लॉ कहते थे और कॉर्न लॉ के तहत वहां के जमींदारों के दबाव में आकर के ब्रिटेन की सरकार ने मक्के के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया। इससे क्या हुआ? इससे यह हुआ कि एक तो वहां के जो उद्योगपति थे वो नाखुश हो गए, दूसरा जो वहां के शहरों के निवासी थे वो भी काफी नाखुश हो गए और उन्होंने ब्रिटेन की सरकार के ऊपर इस बात के लिए दबाव बनाना शुरू किया कि आप कॉर्न लॉ को बिल्कुल समाप्त कर दीजिए।
और उनके दबाव में आकर ब्रिटेन की सरकार ने कॉर्न लॉ को खत्म कर दिया। तो इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद यह हुआ कि कॉर्न लॉ के खत्म होने के बाद बाहर के देशों से अब और भी सस्ता भोजन आयात करना आसान हो गया। व्यापारियों को इससे बहुत फायदा थी। और जब खाद्य पदार्थों का अधिक मात्रा में आयात होना शुरू हुआ तो उनकी कीमतें भी गिरनी शुरू हो गईं। जब कीमतें गिरी और ये सर्वसुलभ हो गया तो ब्रिटेन में खाद्य पदार्थों की खपत बढ़ गई। अब चूँकि औद्योगिकरण चल ही रहा था, औद्योगिक विकास लगातार हो रहा था, लोगों की आय भी बढ़ रही थी, इसीलिए खाद्य पदार्थ का आयात भी बढ़ गया और इसका फायदा रूस, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों को हुआ, जिन्होंने ब्रिटेन को भोजन का निर्यात करना शुरू किया। ये एक व्यवस्था थी जिससे वैश्विक संपर्क और व्यापार बढ़ा। अब इसके एक दूसरे पक्ष को देखते हैं। रेलवे ने कृषि के क्षेत्रों को बंदरगाहों से जोड़ना शुरू हुआ, इससे रेलवे का विस्तार हुआ। साथ ही अधिक वस्तुओं को भेजने के लिए नए बंदरगाहों की जरूरत पड़ी तो नए बंदरगाह बनाए गए और जो पुराने बंदरगाह थे उनका विस्तार किया गया। अब इन चीजों के लिए बहुत अधिक पैसों की जरूरत पड़ी तो लंदन के जो फाइनेंसर बैठे थे उन्होंने इन गतिविधियों में रेलवे बनाना, नए बंदरगाह बनाना, पुराने बंदरगाहों का विस्तार करना, इन गतिविधियों में उन्होंने निवेश करना शुरू किया। नतीजा ये हुआ कि 19वीं सदी में लगभग 50 मिलियन लोग यूरोप से अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया चले गए। चलिए दोस्तों, अब तक जो कुछ भी हमने सीखा है उस आधार पर एक गतिविधि कर लेते हैं। और आपको करना क्या है, एक फ्लो चार्ट के माध्यम से यह दर्शाना है कि जब ब्रिटेन ने खाद्य पदार्थों के आयात का निर्णय लिया तो उस कारण अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया की ओर पलायन करने वाले लोगों की संख्या क्यों बढ़ने लगी। इस बात को आपको एक फ्लो चार्ट के माध्यम से दर्शाना है। अब हम समझने की कोशिश करेंगे कि वैश्विक अर्थव्यवस्था में तकनीकों का क्या योगदान था, क्योंकि औद्योगिकरण होने के कारण नए-नए तकनीकों का इजाद हो रहा था और नए-नए तकनीकों और प्रौद्योगिकी के आने के कारण वैश्विक अर्थव्यवस्था भी बढ़ रही थी। जैसे रेलवे, भाप से चलने वाले जहाज, टेलीग्राफ, ये बहुत ही महत्वपूर्ण तकनीकी विकास थे जिन्होंने व्यापार को बहुत ही आसान बना दिया। क्योंकि एक उदाहरण लेते हैं कि पहले जब बाहर के देशों से यूरोप में मांस का व्यापार होता था तो जिंदा जानवरों को जहाज में रख करके और ब्रिटेन भेजा जाता था, यूरोप भेजा जाता था, फिर वहाँ उनको काटा जाता था।
इससे काफी महँगा हो जाता था मांस। लेकिन अब जब तकनीकों का विकास होना शुरू हुआ तो रेफ्रिजरेटेड जहाज बनने लगे। जहाजों में ही रेफ्रिजरेटर की व्यवस्था होनी शुरू हो गई। इसका फायदा क्या हुआ? इसका फायदा ये हुआ कि अब जिस देश से मांस को दूसरे देश में निर्यात किया जाता है तो उसी देश में जानवरों को काट दिया जाता था और सिर्फ मांस रेफ्रिजरेटेड जहाजों में रख करके और दूसरे देशों को निर्यात किया जाता था। इससे यह हुआ कि खाद्य पदार्थों को लंबी दूरी तक ले जाना संभव हुआ और अब ये खराब भी नहीं होते थे। इसका एक फायदा ये हुआ कि जब उत्पाद खेत से लेकर के और बाजारों तक कम लागत पर आसानी से पहुँच सकते थे तो उपभोक्ता को भी ये काफी कम कीमत पर उपलब्ध हो जाते थे। अब अगर हम यूरोप की बात करें तो समझने की कोशिश करें कि ये जो तकनीक आए तो इन तकनीकों का लाभ यूरोप वालों को कैसे हुआ। तो सबसे पहला फायदा तो यही हुआ कि यूरोप में खाद्य पदार्थों और अन्य उपभोक्ता वस्तुओं की कीमत अत्यंत कम हो गई और अब गरीब लोगों के लिए भी विभिन्न प्रकार के आहार उपलब्ध हो गए जिनका वो उपभोग कर सकते थे, क्योंकि अब वो उनकी पहुँच में था। इससे ये हुआ कि लोगों की जीवन शैली बेहतर हो गई और लोगों के जीवन शैली के बेहतर होने से सामाजिक शांति भी बढ़ा। और अब चूँकि दूसरे विषयों के ऊपर लोग सोच सकते थे, इसलिए विदेशों में जब साम्राज्यवाद को बढ़ाने की बात हुई तो वहां के लोगों का समर्थन भी यूरोप के विभिन्न देशों के सरकारों को मिला। चलिए बच्चों, अब हम एक गतिविधि करके देख लेते हैं। आप एक इमेज यहाँ देख रहे हैं और इस छवि में आप देख पा रहे हैं कि ऊंची-ऊंची चिमनियां हैं जिससे धुआँ निकल रहा है। अब आपको कोई भी दो उदाहरण बताना है कि आधुनिक विकास जो प्रगति से जुड़ा हुआ है वह समस्याओं का भी कारण बना है, तो कौन सी समस्याएँ इस तरह से उत्पन्न हो गई हैं। अब तक हमने देखा कि वैश्विक संपर्क के कारण अंतर्राष्ट्रीय व्यापार भी बढ़ा, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का नकारात्मक पक्ष भी है। अब उसको भी समझ लेते हैं। सबसे बड़ा जो नकारात्मक पक्ष रहा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का वो ये कि कई देशों के लोगों की स्वतंत्रता का हनन हुआ और उनकी आजीविका का भी नुकसान हुआ। एक उदाहरण लेते हैं अफ्रीका का। अठारह ईस्वी में यूरोप की अलग-अलग शक्तियाँ बर्लिन में इकट्ठा हुई और उनका उद्देश्य था अफ्रीका का बंटवारा।
ब्रिटेन, फ्रांस, बेल्जियम, जर्मनी, यहाँ तक कि अमेरिका भी अब नए औपनिवेशिक शक्ति बन गए। और मैं आपको आगे एक मैप दिखाता हूँ जिसमें आप ये देखेंगे कि अफ्रीका के कुछ देशों की सीमाएँ बिल्कुल सीधी लकीर की तरह हैं, जैसे कोई फुट्टा यानी कि स्केल रख करके उनको खींच दिया गया हो। जबकि आपको पता है कि किसी भी देश की भौगोलिक सीमा बिल्कुल सीधी कभी नहीं हो सकती। ये आप अफ्रीका का मैप देख रहे हैं, इस पर मैं आप अलग-अलग देशों को देखिए तो आपको ऐसा लगेगा जैसे देशों की सीमाएँ स्केल रख करके काट दी गई कि यहाँ से ऊपर हमारा और यहाँ से नीचे आपका। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और उपनिवेशवाद का जो उपनिवेशित समाज था, यानी कि जिन देशों को उपनिवेश बना लिया गया था वहाँ के समाज पर क्या प्रभाव पड़ा, इसका एक उदाहरण देखने की कोशिश करते हैं। अफ्रीका का ही उदाहरण लेते हैं। अफ्रीका के पास प्रचुर भूमि था, लेकिन उस हिसाब से अगर देखा जाए तो उनकी आबादी काफी कम थी। भूमि और पशुधन अफ्रीकी लोगों के आजीविका का मुख्य साधन था और ये लोग कभी भी मजदूरी के लिए काम किसी के लिए भी नहीं करते थे, क्योंकि जितना इनको प्राप्त होता था प्रकृति से उससे ये लोग संतुष्ट रहने वाले लोग थे। लेकिन इसका एक परिणाम ये हुआ कि जब यूरोप के लोग अफ्रीका में आए तो इन लोकल लोगों का काफी शोषण हुआ। 19वीं शताब्दी के अंत में अफ्रीका में ऐसी बहुत ही कम उपभोक्ता वस्तुएँ हुआ करती थीं जिन्हें वेतन के पैसों से खरीदा जा सकता हो, क्योंकि लोग वेतन पर काम करना पसंद बिल्कुल भी नहीं करते थे। लेकिन जब यूरोपीय लोग अफ्रीका में आए तो उन्होंने बागानी खेती पर जोर दिया और वहाँ के जो नेचुरल रिसोर्सेस थे, वहाँ के जो खदान थे, उनका दोहन करना शुरू किया ताकि यहाँ से प्राप्त धन संपदा को यूरोप भेजा जा सके और इसके लिए उनको सस्ते दर पर लेबर की आवश्यकता थी। लेकिन अफ्रीका के जो लोग थे वो तनख्वाह पे काम करना बिल्कुल नहीं चाहते थे। ऐसी स्थिति में खदानों में काम करने के लिए या बागानों में काम करने के लिए लेबर मिलना बहुत ही कठिन काम हो रहा था। ऐसी स्थिति में यूरोपियन ने क्या किया कि उन्होंने इन अफ्रीकियों के ऊपर भारी भरकम कर लाद दिया, जिसको अदा करने में उनको कठिनाइयों का सामना करना पड़े। साथ ही उन्होंने उत्तराधिकार कानून में भी परिवर्तन कर दिया और अब यह व्यवस्था कर दी गई कि परिवार के केवल एक ही व्यक्ति को पैतृक संपत्ति मिलेगी।
अब अन्य लोगों के साथ फिर क्या होगा? तो जब एक ही व्यक्ति को पैतृक संपत्ति मिलेगी तो दूसरों के पास संपत्ति नहीं होगी। तो ऐसी स्थिति में उनको श्रम बाजार में धकेलना बहुत आसान हो जाएगा, ऐसी सोच यूरोपीय लोगों की थी। इसके साथ ही बागानों में काम करने वाले या खदानों में काम करने वाले लोगों को बाड़ों में बंद कर दिया जाता था और उनको बाड़ों से निकलने पर पाबंदी लगा दी जाती थी, वो खुलेआम घूम फिर नहीं सकते थे। इस तरह से अफ्रीका के लोगों को अपने कंट्रोल में करने का प्रयास किया गया। इसी समय में लगभग 1890 के दशक में अफ्रीका में मवेशियों के बीच एक बीमारी फैल गया जिसको रिंडरपेस्ट कहते हैं। और ये जो रिंडरपेस्ट बीमारी जब फैली तो लगभग 90% मवेशी अफ्रीका के मौत के मुंह में चले गए। जब 90% मवेशियों की मौत हो गई तो अफ्रीकी लोगों के रोजी रोटी का साधन बिल्कुल खत्म हो गया। तो जब उनके रोजी रोटी का कोई साधन ही नहीं बचा तो अब खान मालिकों के लिए और बगान मालिकों के लिए ये बहुत आसान हो गया कि उनको इन जगहों पर काम पर वेतन देकर के लगाया जा सकता था। इस तरह से यूरोपीय उपनिवेशकारों को पूरे अफ्रीका को जीतने में और उनको अपना गुलाम बना लेने का एक बहुत ही बेहतरीन मौका हाथ लग गया और इसके पीछे रिंडरपेस्ट बीमारी था। चलिए अब हम भारत और वैश्विक व्यवस्था के आपसी संबंधों को समझने की कोशिश करते हैं। भारत से अनुबंधित या गिरमिटिया श्रमिकों को ले जाया जाना भी 19वीं शताब्दी की दुनिया की विविधता को दर्शाता है। यह जनता के कष्टों में वृद्धि, उनकी बेहिसाब गरीबी और उत्पीड़न के नए रूपों के इजाद की दुनिया थी। 19वीं सदी में भारत और चीन के लाखों मजदूरों को बगानों में या खदानों में काम करने के लिए, सड़क निर्माण के लिए या फिर रेलवे निर्माण परियोजनाओं में काम करने के लिए दूर-दूर देशों में ले जाया जाता था। भारतीय अनुबंधित श्रमिकों को मुख्य रूप से त्रिनिदाद, सूरीनाम, गुयाना, मॉरिशस और फिजी ले जाया जाता था। मजदूरों की भर्ती का काम एजेंट करते थे, जिन्हें अंग्रेजों की तरफ से कमीशन मिलता था। मजदूरों को कहाँ जाना है, यात्रा के साधन क्या होंगे, क्या काम करना होगा, जीवन के हालात कैसे होंगे, इन सब चीज़ों के बारे में उन्हें हमेशा ही गलत जानकारी दी जाती थी और इस अनुबंध व्यवस्था को ही नई दास प्रथा का नाम दिया गया है। लेकिन एक खास बात यह रही कि इन सारी कठिनाइयों के बावजूद मजदूरों ने पुरानी और नई संस्कृतियों का मिश्रण करते हुए व्यक्तिगत और सामूहिक अभिव्यक्ति के नए रूप खोज लिए। और इसका एक उदाहरण है त्रिनिदाद में मुहर्रम के सालाना जुलूस को एक विशाल उत्सवी मेले का रूप दिया गया जिसे होसे कहा जाता था और ये नाम इमाम हुसैन के नाम पर दिया गया था।
उसमें सभी धर्मों और सभी नस्लों के मजदूर हिस्सा लेते थे। उसी प्रकार रास्ता फरियानबाद नाम का एक विद्रोही धर्म पैदा हुआ, जिसे जमैका के रैगे गायक बॉब मार्ले ने ख्याति के शिखर पर पहुँचा दिया। इसमें भी भारतीय प्रवासियों और करेबियाई द्वीप समूह के बीच इन संबंधों की झलक देखने को मिल जाती है। त्रिनिदाद और गुयाना में मशहूर चटनी म्यूजिक भारतीय प्रवासियों के वहाँ पहुँचने के बाद सामने आई रचनात्मक अभिव्यक्ति का बहुत ही शानदार उदाहरण है। सांस्कृतिक समागम के ये स्वरूप एक नई वैश्विक दुनिया के उदय की प्रक्रिया के अंग थे। अब हम भारत का विदेशों के साथ व्यापार के बारे में जानकारी प्राप्त करें। भारत से ब्रिटेन और शेष विश्व को मुख्य रूप से खाद्यान्न और कच्चे माल का निर्यात किया जाता था, लेकिन 19वीं शताब्दी में भारतीय बाजार ब्रिटिश औद्योगिक उत्पादों से पट गया था। ब्रिटेन से जो माल भारत आता था उसकी कीमत भारत से ब्रिटेन भेजे जाने वाले माल की कीमत से बहुत ज़्यादा होती थी और भारत के साथ ब्रिटेन हमेशा व्यापार अधिशेष की स्थिति में रहता था। इसका अर्थ ये हुआ कि आपसी व्यापार में हमेशा ब्रिटेन को लाभ होता था। ब्रिटेन इस मुनाफे के सहारे दूसरे देशों के साथ होने वाले व्यापारिक घाटे की भरपाई कर लेता था और ब्रिटेन 19वीं शताब्दी की विश्व अर्थव्यवस्था का रूप तय करने में भारत के साथ होने वाले व्यापार का एक अहम अंग बन गया। चलिए दोस्तों, अब एक गतिविधि करते हैं। आप ये एक इमेज देख रहे हैं जिसमें कि आपको कुछ वर्कर्स खान में काम करते हुए दिख रहे हैं। आप कल्पना कीजिए कि आप अफ्रीका के एक निवासी हैं और आप खदान में काम नहीं करना चाहते, परंतु खदान का मालिक आपको खदान में काम करने के लिए मजबूर कर रहा है। एक अनुच्छेद लिखिए कि आपको किन उपायों से खदान में काम करने के लिए मजबूर किया जा रहा है और आप कैसा महसूस करते हैं। तो दोस्तों, आज हमने भूमंडलीकृत विश्व का बनना भाग एक के बारे में जानकारी प्राप्त की। आशा है आपने इस भाग के महत्वपूर्ण विषयों को ढंग से सीख लिया होगा। धन्यवाद।